Good morning all of you. B.Com part first, subject business administration, व्यवसाय प्रशासन, पेपर फर्स्ट, बिजनेस लॉ, व्यापारिक संनियम। आज अपना टॉपिक रहेगा संयोगिक अनुबंध। संयोगिक अनुबंध। देखिए, हम सभी ये जानते हैं कि अनुबंध के परिणाम स्वरूप अधिकार एवं दायित्व उत्पन्न होते हैं। ये बात तो अपन सभी जानते हैं कि कोई भी अनुबंध होता है तो उसके परिणाम स्वरूप अधिकार एवं दायित्व उत्पन्न होते हैं। ऐसे अधिकारों में से कुछ अधिकार तत्काल प्रवर्तित करवाए जा सकते हैं, किंतु कुछ अनुबंध ऐसे भी होते हैं जिन्हें पक्षकार तत्काल प्रवर्तित नहीं करवा सकते हैं। उन अनुबंधों को किसी अनिश्चित घटना के घटित होने या नहीं होने पर ही, जैसा भी तय हो अनुबंध में, प्रवर्तित करवाया जा सकता है। यदि घटना कभी भी घटित नहीं होती है तो उस अनुबंध को कभी भी प्रवर्तित नहीं करवाया जा सकता है। ऐसे अनुबंध को संयोगिक अनुबंध के नाम से जाना जाता है। अब देखिए, ये तो एक साधारण और सरल भाषा में इसका अर्थ अपन ने स्पष्ट किया है। अब अपन संयोगिक अनुबंध का अर्थ एवं परिभाषा स्पष्ट करेंगे। अनुबंध अधिनियम की धारा 31 के अनुसार संयोगिक अनुबंध किसी कार्य को करने अथवा न करने का एक ऐसा अनुबंध है जिसमें वचनदाता अनुबंध के संपार्श्वक किसी विशिष्ट भावी अनिश्चित घटना के घटित होने अथवा घटित न होने पर इस अनुबंध को पूरा करने का वचन देता है। साधारण शब्दों में यह कहा जा सकता है कि संयोगिक अनुबंध वह अनुबंध है जिसमें वचनदाता उस अनुबंध को तब पूरा करने का वचन देता है जबकि कोई विनिर्दिष्ट भावी घटना जो अनुबंध के समपार्श्विक है घटित हो जाती है अथवा घटित नहीं होती है, तो इस प्रकार के अनुबंध को समाश्रित अनुबंध, सापेक्ष अनुबंध भी कह सकते हैं।
जैसे उदाहरण के रूप में अपन बता सकते हैं कि ए बी को उसके मकान में आग लगने पर दस हजार रुपये तक की क्षतिपूर्ति करने का वचन देता है। यह एक संयोगिक अनुबंध है, क्योंकि यदि बी के मकान में आग लग गई तो ए मकान में आग लगने से होने वाली क्षति की पूर्ति करेगा। यदि आग नहीं लगेगी तो कुछ भी नहीं देगा। यहाँ यह भी महत्वपूर्ण है कि हानि रक्षा के अनुबंध, गारंटी के अनुबंध, साधारण बीमा के अनुबंध संयोगिक अनुबंधों की श्रेणी में आते हैं। जीवन बीमा अनुबंध भी एक सीमा तक संयोगिक अनुबंध में ही आते हैं। इन सभी अनुबंधों को प्रस्ताव, स्वीकृति, प्रतिफल के द्वारा ही किया जाता है, किंतु इनका निष्पादन तब किया जाता है जबकि इन अनुबंधों में वर्णित विनिर्दिष्ट घटना अनुबंध की शर्तों के अनुरूप घटित हो जाती है अथवा घटित नहीं होती है। तो ये संयोगिक अनुबंध का अर्थ मैं समझता हूँ आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसमें जो महत्वपूर्ण इसका 20 नंबर का क्वेश्चन बनता है, संयोगिक अनुबंध किसे कहते हैं, संयोगिक अनुबंध के महत्वपूर्ण तत्व बताइए। तो अब अपन अध्ययन करेंगे संयोगिक अनुबंध के तत्व। संयोगिक अनुबंध में भी वे सभी तत्व या लक्षण विद्यमान होते हैं जो कि एक अनुबंध में होते हैं। उन लक्षणों के अतिरिक्त ऐसे अनुबंध में निम्नलिखित लक्षण भी विद्यमान होते हैं। अर्थात कहने का मतलब, एक वैधानिक अनुबंध के जो लक्षण होते हैं वो तो इसमें विद्यमान होते ही हैं, इसके अतिरिक्त कुछ महत्वपूर्ण लक्षण इसके और पाए जाते हैं जिनका अध्ययन अपन यहाँ पे करेंगे। नंबर वन, निष्पादन संयोग पर निर्भर होना। संयोगिक अनुबंध का निष्पादन किसी संयोग के होने पर निर्भर करता है। अर्थात अपन ये कह सकते हैं कि संयोगिक अनुबंध किसी विशिष्ट अनिश्चित प्रकृति की घटना के घटित होने अथवा न होने पर निर्भर होता है। यदि किसी अनुबंध की घटना के घटित होने में किसी प्रकार की अनिश्चितता नहीं है तो वह संयोगिक अनुबंध नहीं माना जाता है। उदाहरण के लिए अग्नि बीमा अनुबंध सदैव ही संयोगिक अनुबंध होते हैं, क्योंकि अग्नि का लगना अथवा न लगना अनिश्चित होता है। नंबर टू, दूसरा तत्व संयोगिक अनुबंध का अनिश्चित घटना।
संयोगिक अनुबंध किसी भावी अनिश्चित घटना पर निर्भर होता है। यदि घटना का घटित होना निश्चित हो अथवा घटा, घटना असंभव हो गई हो तो उस घटना पर निर्भर अनुबंध संयोगिक अनुबंध नहीं हो सकता है। तीसरा तत्व, समपार्श्विक घटना। समपार्श्विक घटना वह घटना जिस पर संयोगिक अनुबंध निर्भर करता है, वह घटना अनुबंध के समपार्श्विक होती है। कोई घटना समपार्श्विक तब कहलाती है जबकि वह अनुबंध के वचन या प्रतिफल का भाग नहीं होती है। इस प्रकार समपार्श्विक घटना अनुबंध से स्वतंत्र घटना है, न कि अनुबंध का भाग या उसका प्रतिफल। यदि कोई घटना अनुबंध का प्रतिफल है तो वह पारस्परिक अनुबंध होगा, न कि संयोगिक अनुबंध। जैसे उदाहरण के रूप में सी बी को सौ टीवी सेट बेचने का ठहराव करता है, यदि वह उसका अग्रिम भुगतान कर दे। यह पारस्परिक वचन है, संयोगिक अनुबंध नहीं कहलाता है। दूसरा उदाहरण, सी बी को पाँच लाख रुपए देने का वचन देता है, यदि कोई विशिष्ट जहाज़ यात्रा से न लौटे, यह संयोगिक अनुबंध है। समझ गए होंगे कि जहाज़ का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है, वह एक अलग घटना है, तो इसको संयोगिक अनुबंध की श्रेणी में माना जाएगा। चौथा तत्व है, घटना केवल निष्पादन की विधि न हो। जिस घटना पर संयोगिक अनुबंध निर्भर है, वह घटना केवल अनुबंध के निष्पादन की विधि नहीं होनी चाहिए। यदि घटना केवल निष्पादन की विधि ही स्पष्ट करती है तो वह घटना अनुबंध को संयोगिक नहीं बना सकेगी। जैसे सी बी को कुछ माल इस शर्त पर बेचता है कि जब उसे जब भी मील से माल प्राप्त हो जाएगा, वह उसकी सुपुर्दगी दे देगा। यह संयोगिक अनुबंध नहीं है, बल्कि माल की सुपुर्दगी की प्रक्रिया बताने वाला साधारण अनुबंध है।
पाँच नंबर का तत्व, घटना केवल वचनदाता की इच्छा नहीं होनी चाहिए। घटना केवल वचनदाता की इच्छा नहीं होना चाहिए। घटना केवल वचनदाता की इच्छा मात्र ही नहीं होनी चाहिए। घटना का घटित होना या नहीं होना केवल वचनदाता की स्वेच्छा या कृपा पर निर्भर नहीं होना चाहिए। घटना वचनदाता के नियंत्रण में हो सकती है, किंतु उसकी स्वेच्छा नहीं हो सकती है। छठा तत्व, अनुबंध के सभी आवश्यक तत्व। संयोगिक अनुबंध में भी एक सामान्य अनुबंध के सभी लक्षण अनु विद्यमान होने चाहिए। अर्थात अपन ये कह सकते हैं कि इनके अतिरिक्त एक साधारण अनुबंध के अपन ने अध्ययन किए थे लक्षण या तत्वों का, वो सभी भी इसमें अपन को बताना होगा, जिस पे अपन पहले चर्चा कर चुके हैं। अब इसमें एक छोटा सा क्वेश्चन बनता है दस नंबर का, संयोगिक अनुबंध तथा बाजी के ठहराव में अंतर। तो जिस प्रकार मैं आपको पहले ही बताता हूँ, इसमें तीन कॉलम बनते हैं। पहला अंतर का आधार, दूसरा कॉलम संयोगिक अनुबंध और तीसरा बाजी के ठहराव। तो पहला लेते हैं अपन अंतर का आधार स्वभाव। सभी संयोगिक अनुबंध बाजी के ठहराव नहीं होते हैं। उधर बाजी के ठहराव वाले कॉलम में क्या लिखेंगे, किंतु बाजी लगाने के सभी ठहराव संयोगिक अनुबंध की प्रकृति के होते हैं। अर्थात लगभग सभी संयोगिक अनुबंध, सभी बाजी लगाने वाले ठहराव संयोगिक अनुबंध माने जाते हैं। दूसरा, घटना में हित। संयोगिक अनुबंध में पक्षकारों का हित घटना के घटित होने अथवा नहीं होने में होता है। बाजी लगाने के ठहराव में पक्षकारों का हित राशि के जीतने या हारने में जितना होता है उतना घटना के घटित होने में नहीं। घटना की प्रकृति, अगला अंतर का आधार है तीसरा, घटना की प्रकृति। संयोगिक अनुबंध में भावी घटना अनुबंध के समपार्श्विक होती है, किंतु बाजी लगाने के ठहराव में भावी घटना ही ठहराव का मुख्य आधार होती है। पारस्परिक वचन, अगला चौथा अंतर का आधार है पारस्परिक वचन। संयोगिक अनुबंध में पारस्परिक वचन नहीं दिए जाते हैं। बाजी लगाने के ठहराव में दोनों पक्षकार एक दूसरे को वचन देते हैं।
पाँच का अंतर का आधार हार जीत। संयोगिक अनुबंध में दोनों पक्षकारों में किसी की हार जीत होना आवश्यक नहीं होता है, जबकि बाजी लगाने के ठहराव में दोनों पक्षकारों में से किसी एक ही एक की हार और दूसरे की जीत अवश्य होती है। छठा, वास्तविक निष्पादन। संयोगिक अनुबंध में पक्षकार अपने वचनों का वास्तविक निष्पादन करते हैं। बाजी के ठहराव में पक्षकारों का विचार केवल घटना के परिणाम को जानने तथा अंतर का लेन देन का रहता है। और लास्ट सातवां अंतर का आधार वैधता। संयोगिक अनुबंध पूर्ण रूप से वैध होते हैं। बाजी के ठहराव राजनियम की दृष्टि से व्यर्थ होते हैं। कुछ राज्यों में इन्हें अवैध भी माना जाता है। तो ये अपना टॉपिक कंप्लीट हुआ। धन्यवाद।